मुंगफली की गचक बनाने के लिए हमें चाहिए सिरफ तीन इंवीडियंट्स जिसमें है रोस्ट कीवई मुंगफली के दाने 100 ग्राम है ये बिनाचिल के लिए एक कब जैगरी है यानि पिसा हुआ गुर्ड और हमें चाहिए थोड़ा सा पानी तो सबसे पहले हम मुंगफली के दानों को हलका सा क्रश कर लेंगे तो इस तरह मुंगफली को आप तयार कर लें उसके बाद एक मोटे तले वाले बर्तन में दो चमच बानी डाले और इसमें डाले जैगरी, गैस का फ्लेम आप मीडियम पर रखें और इसको लगता चलाते हुए पेगलने तक पका लें गुर्ड एकदम गाड़ा हो चुका है तो अब हम इसको चेक कर लेंगे कि ये तयार हो चुका है के नहीं उसके लिए हम एक कटोरी में पानी लेंगे और उसमें थोड़ा सा इस तरह गुर्ड डालके चेक करेंगे अगर तो ये पानी के अंदर जाते ही सकत हो रहा है तो इसका मतलब है ये जो हमारा गुर्ड है ये अच्छे से तैयार हो चुका है तो अब हम गैस का स्विच बंद कर देंगे और इसमें क्रश कीवी मुफली के दाने डालकर इसको जल्दी से मिक्स कर देंगे इस स्टेप पर आपने बहुत ही जल्दी से इसको मिक्स करना है उसके बाद एक प्लैटफॉम पर घी लगाकर इसको ग्रीस कर ले और इसी तरह बेलन को भी ग्रीस कर ले उसके बाद तयार के गूशे को, इस पर डाले और चम्म से इसको पूरी तरह फैला ले अब इसको बेलन की सहाईतासें, जल्दी से बेल ले, और मन्चाही मुटाई के अनुसार इसको तयार कर ले एक या दो मिनिट के बाद, हम इसको चाकू से इस तरह काट कर मनपसंद आकार के टुपड़ों में तयार कर लेंगे तो फ्रेंट्स ये लीजिए गर्मा गरम गच्चक बनकर तयार है और ये देखिए कितना अच्छा टेक्स्चर है एकदम परफेक्ट गच्चर बनकर तयार हुई है इस गर्चक को आप 15-20 दिन के लिए किसी भी एट अट कंटेनर में रख सकते हैं और जब भी मन करें इसको खा सकते हैं ऐसी और रेसेपीस के लिए आप इस चानल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगती हैं तो प्रीज इसे लाइक करें और अपनी फ्रेंड्स के साथ इसे शियर भी कर सकते हैं